हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है। RRB NTPC 2019 का CBT 1 का मैथ्स का सॉल्यूशन कर रहे हैं, जिसमें 28 दिसंबर 2020 से 25 जनवरी 2021 तक जितने भी शिफ्ट में एग्जाम हुए सभी शिफ्ट के सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुके हैं। इन सब के वीडियोस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। आज के क्लास में 27 जनवरी 2021 का पहला शिफ्ट का सॉल्यूशन करेंगे और इन सब का सॉल्यूशन पहले ही कंप्लीट हो चुका है। इनके वीडियोस देखने के लिए प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं, इनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो शुरू करते हैं, उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। पहला सवाल है, यदि x बराबर y बट्टा दो और y बराबर z बट्टा छः है तो x अनुपात y अनुपात z का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए अगर ऑप्शन में देखें हम लोग तो एक अनुपात दो मल्टीपल ऑप्शन में ये दे रखा है, तो एक अनुपात दो किसका होगा, x और y का। तो हम लोग y अनुपात z निकाल के देखेंगे लास्ट वाला दोनों, तो यहाँ से निकलेगा। Z को अगर इस तरफ लाएंगे तो y बट्टा z आएगा कितना, एक बट्टा छः। अब ऑप्शन में देखिए कि किस ऑप्शन में y z का रेशियो एक और छः बन रहा है। तो पहला ऑप्शन दो अनुपात तीन है, ये आंसर नहीं होगा। दूसरा दो अनुपात छः है, इसको कटाने के बाद एक अनुपात तीन आएगा, ये भी आंसर नहीं होगा। तीसरा बारह एक है, ये भी आंसर नहीं होगा। चौथा में देखिए दो से कटाएंगे, दो एक का दे, दो छः के बारह, ठीक है, तो एक अनुपात छः यहाँ पर बन रहा है, ये इसका आंसर हो जाएगा। और दूसरा तरीका है आप इसको बैलेंस करके भी निकाल के आंसर दे सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगर टेन अल्फा एक बट्टा छः है तो sine alpha plus cos alpha का मान ज्ञात कीजिए। देखिए टेन होता है पी बट्टा बी, यानी एक जो है पी का वैल्यू है और एक्स जो है बी का है, तो यहाँ से एच निकलेगा, क्या होता है P square plus B square root के अंदर, तो एक का स्क्वायर एक प्लस एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर। अब यहाँ देखिए साइन अल्फा कॉस अल्फा का वैल्यू निकालना है, तो साइन में क्या होता है पी बट्टा एच, कॉस में होता है बी बट्टा एच, यानी एच दोनों के नीचे है तो आप ऊपर लिख दीजिए पी प्लस बी बट्टा एच। यहाँ पर पी और बी का वैल्यू यहाँ से रखेंगे, पी का एक है बी का एक्स है, तो एक प्लस एक्स हो जाएगा और नीचे एच का जो ये वैल्यू निकालने हैं रूट के अंदर वन प्लस एक्स स्क्वायर ये आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर तीन में इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। एक आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई से एक सेंटीमीटर अधिक है, इसका परिमाप चौदह सेंटीमीटर है, आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए आयत का परिमाप क्या होता है, लंबाई प्लस चौड़ाई का दो गुना। अगर परिमाप को हम लोग दो से डिवाइड कर दें, ठीक है, तो कितना आएगा, सात आएगा। इसका मतलब ये जो सात है ये क्या है, लंबाई प्लस चौड़ाई का योग है। अब यहाँ पर देखिए क्या कर रहा है कि लंबाई जो है चौड़ाई से एक सेंटीमीटर अधिक है, ठीक है, तो एक सेंटीमीटर आप इसमें माइनस करिए, बचेगा कितना, छः। छः को बराबर भाग में बांटिए, तीन और इधर भी तीन। तो ये जो एक पहले यहाँ पर आप माइनस किए थे वो किसी एक में जोड़ दीजिए, इस तरफ जोड़ देते हैं तो ये ये कितना हो जाएगा, तीन प्लस एक चार। इसका मतलब ये जो चार है ये लंबाई है और ये जो तीन है ये क्या है, चौड़ाई है। क्षेत्रफल निकालना है तो दोनों को गुना करेंगे, चार तिया बारह सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
एक आयताकार मैदान की लंबाई व चौड़ाई का अनुपात सात अनुपात छः है। यदि इसकी चौड़ाई इसकी लंबाई से 35 मीटर कम है तो मैदान का परिमाप ज्ञात कीजिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर रेशियो ये दे रखा है सात अनुपात छः और यहाँ कह रहा है कि दोनों का अंतर कितना है, 35 मीटर है। तो यहाँ से अगर हम लोग अंतर देखें रेशियो में तो एक यूनिट है, एक यूनिट का वैल्यू ये 35 मीटर के बराबर हो जाएगा। परिमाप निकालना है, परिमाप पूछ रहा है, तो ये रेशियो से हम लोग परिमाप निकालें, क्या हो जाएगा, ये लंबाई है चौड़ाई, तो दोनों को जोड़ के दो गुना करेंगे, यानी कि सात छः तेरह गुना दो कितना हो जाएगा, छब्बीस। और एक यूनिट का वैल्यू पैंतीस, तो छब्बीस यूनिट का कितना होगा, छब्बीस गुना पैंतीस। अब इसको गुना करना है तो इकाई एक जीरो सब में है, तो इसको क्या करेंगे हम लोग, आप यहाँ पर ये इससे दो उठा के इसमें डाल दीजिए। ठीक है, छब्बीस को अगर दो से डिवाइड करेंगे तो ये तेरह बचेगा और दो से जो डिवाइड किए हैं वो दो इसमें गुना कर दीजिए, यानी कि पैंतीस गुना कितना हो जाएगा, सत्तर। तो यहाँ पर गुना करना आसान है, तेरह सत्तर इक्यानवे, एक जीरो लगा देंगे, नौ सौ दस इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए इसको सरल करना है तो ये कॉमन सा सवाल है, इसका आंसर क्या हो जाता है, पहला पद और अंतिम पद का अंतर, यानी अंतिम पद का वर्गमूल कितना आएगा, दस आएगा, पहला पद का एक आएगा, तो बड़ा में से छोटा को घटाते हैं वही इसका आंसर होता है, तो नौ आएगा इसका आंसर। ये कैसे होता है, देखिए इसका परिमेयकरण करना होता है, तो हम लोग हर में अगर देखें तो इनके वर्गों का अंतर एक आ रहा है, जैसे रूट दो का वर्ग दो होगा और रूट एक का वर्ग एक होगा, दोनों का अंतर एक आ रहा है। तो इसका जब परिमेयकरण होगा तो इसका सिर्फ आपको साइन बदलना है, यानी कि रूट दो माइनस का रूट एक हो जाएगा। उसी तरह से यहाँ भी प्लस देंगे और ये हो जाएगा रूट तीन माइनस का रूट दो, उसी तरह से आगे भी रूट चार और माइनस का रूट तीन, ये चलते रहेगा और लास्ट वाला हो जाएगा रूट का सौ माइनस का रूट निन्यानवे। अब इसमें आपको देखना है कि ये कट रहा है, ठीक है, और यहाँ से तीन तीन कटेगा, इसी तरह से ये बढ़ते जाएगा, चार भी कट जाएगा, ये जो माइनस का एक है ये नहीं कटेगा और लास्ट वाला ये निन्यानवे कट जाएगा, ये जो रूट के अंदर सौ है ये भी नहीं कटेगा, इसलिए हम लोग इसका वर्गमूल दस और इसमें माइनस कर देते हैं ये एक, ठीक है, तो आंसर आ जाता है। आगे बढ़ते हैं। एक आयताकार मैदान की भुजाओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, मैदान का क्षेत्रफल तीन सौ मीटर स्क्वायर है, मैदान की लंबाई और चौड़ाई क्या है। ठीक है, देखिए लंबाई और चौड़ाई जो भी होगा वो क्या होगा, तीन अनुपात चार में होगा, और इसमें आपको ध्यान रखना है कि बड़ा वाला लंबाई होगा, यानी ये एल है और ये चौड़ाई है। तो कहाँ बन रहा है लंबाई और चौड़ाई का अनुपात चार अनुपात तीन? पहला ऑप्शन पाँच से अगर कटाएंगे तो पाँच पच्चीस, पाँच तिया पंद्रह, तीन पाँच, ये आंसर नहीं होगा। छः दूना बारह, छः तिया अठारह, दो तीन बन रहा है, ये भी आंसर नहीं होगा। यहाँ पर दो एक बन रहा है, ये भी आंसर नहीं होगा। यहाँ ऑप्शन नंबर डी में बन रहा है चार और तीन, पाँच से कटाएंगे पाँच चौक बीस, पाँच तिया पंद्रह, चार अनुपात तीन यहाँ बन रहा है, ये इसका आंसर है। ठीक है, नहीं तो आप इसको मान लीजिए तीन एक्स और इसको मान लीजिए चार एक्स, तो लंबाई गुना चौड़ाई करेंगे तो क्या होना चाहिए, क्षेत्रफल तीन सौ के बराबर करिए, यहाँ से एक्स का वैल्यू आई, फिर एक्स का वैल्यू इसमें रख दीजिए, लंबाई चौड़ाई निकल जाएगा। आगे बढ़ते हैं।
इसका एचसीएफ निकालना, ठीक है। तो फ्रैक्शन में एचसीएफ निकालने के लिए क्या करते हैं, ऊपर वाला का एचसीएफ और नीचे वाला का एलसीएम, ठीक है। तो ऊपर वाला देखिए नौ तीन छः बारह का एचसीएफ आ जाएगा तीन, क्योंकि इसका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो क्या है, तीन है। और इन सब का एलसीएम कितना आएगा, इन सब का एलसीएम आ जाएगा एक सौ पचास। तीन से कटाएंगे एक बार में, तीन से पचास बार में, एक बट्टा पचास इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। ए एक कार्य को सोलह दिन में पूरा कर सकता है। ए कर सकता है कितने दिन में, सोलह दिन में। बी उसी कार्य को ए द्वारा लिए गए समय के एक चौथाई समय में पूरा कर सकता है, यानी बी जो है ये सोलह का एक चौथाई कितना हो जाएगा, चार दिन में। अब दोनों साथ मिलकर काम करने पर वो एक दिन में काम का कितना भाग पूरा करेगा ये पूछ रहा है। टोटल वर्क सोलह हो जाएगा, यहाँ पर एक, यहाँ पर चार, तो एक दिन में दोनों मिलकर कितना करेगा, एक प्लस चार पाँच, पाँच यूनिट काम करेगा, लेकिन टोटल कितना है सोलह, तो इसका जो भाग निकलेगा कितना निकलेगा, पाँच बट्टा सोलह। ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। लखनऊ शताब्दी एक्सप्रेस दिल्ली से डेढ़ बजे अपराह्न निकलती है, ठीक है, अपराह्न मतलब पीएम, और साढ़े दस बजे अपराह्न लखनऊ पहुंचती है, यानी साढ़े दस बजे पीएम, रात को दस बजे, साढ़े दस बजे। रेलगाड़ी की औसत चाल नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा है। रेलगाड़ी द्वारा दिल्ली से लखनऊ तक तय की गई दूरी कितनी है? अब आपको समय देखना, देखिए यहाँ पर डेढ़ बजे शुरू किया है दिन में और रात में साढ़े दस बजे पहुंचा है, तो यहाँ पर नौ घंटे का टाइम इसको लग गया है और इसका चाल है नब्बे किलोमीटर, तो चाल से गुना कर दीजिए, दूरी निकल जाएगा कितना, आठ सौ दस किलोमीटर। ऑप्शन नंबर दो में ये दे रखा है। आगे बढ़ते हैं। जब पानी को बर्फ में बदला जाता है तो इसका आयतन दस परसेंट बढ़ जाता है। यदि बर्फ को पानी में बदला जाता है तो इसके आयतन में कितनी कमी होगी? देखिए दस परसेंट को जब फ्रैक्शन में लिखेंगे तो एक बट्टा दस होगा, यानी अगर इसको पानी को बर्फ में बदलेंगे तो ये अगर पानी, ये मान लीजिए वाटर है दस यूनिट, तो इसका आइस कितना का बन जाएगा, आइस बन जाएगा ग्यारह का, ठीक है, एक का इसमें वृद्धि हो जाएगा। अब इसको कह रहा है कि आइस से हमको वाटर बनाना है, तो कितना का कमी करना पड़ेगा, एक का कमी करना पड़ेगा, और इसका बेस वैल्यू क्या रहेगा, ग्यारह। इसको आप सौ से गुना करके, यानी सौ परसेंट से गुना करके आंसर दे सकते हैं। कौन सा आंसर आएगा, एक सौ बट्टा ग्यारह परसेंट, ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। चार अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे छः बारह अठारह से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में पाँच शेष बचता है, ठीक है। देखिए यहाँ अठारह से भी विभाजित करना है, अठारह में नौ होता है, नौ से विभाज्यता का नियम बिल्कुल आसान है, ठीक है। तो हम लोग ऑप्शन में पाँच घटाएंगे, उसके बाद देखेंगे कि कौन सा ऑप्शन नौ का मल्टीपल है। अगर पहला ऑप्शन में पाँच माइनस करें तो इसमें कितना बनेगा, निन्यानवे बहत्तर। क्या ये नौ का मल्टीपल है? ये नौ का मल्टीपल है, ठीक है। आप इसमें डिजिटल सम भी निकाल सकते थे। और बाकी ऑप्शन देखें तो यहाँ पर नौ तो है ही, इधर पंद्रह बन रहा है यानी कि छः हो जाएगा, ये नहीं होगा, इधर चार है, इधर तेरह, ठीक है। तो नौ का मल्टीपल कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो एक ही ऑप्शन है हमारे पास, ये इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं।
इसका मान निकालना। देखिए क्या है, पॉइंट जीरो सिक्स फोर, इसको हम लिख सकते हैं जीरो दशमलव चार का क्यूब, प्लस देंगे, इसको लिख सकते हैं जीरो दशमलव तीन का क्यूब, और नीचे क्या बन रहा है, ये बन रहा है जीरो दशमलव चार का स्क्वायर, और बीच में बन रहा है जीरो दशमलव चार गुना जीरो दशमलव तीन, और लास्ट में बन रहा है प्लस के बाद जीरो दशमलव तीन का स्क्वायर। अब यहाँ देखिए अगर जीरो दशमलव चार को ए माने और जीरो दशमलव तीन को बी माने तो ये A cube plus B cube बन गया, और नीचे बन गया A square minus A B plus का बी स्क्वायर। जब डिवाइड करेंगे तो हमारे पास सिर्फ बचेगा ए प्लस बी, यानी कि point four plus point three, इसको जोड़ेंगे तो पॉइंट सेवन इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। एक संख्या के चालीस परसेंट का पांचवा भाग दूसरी संख्या के तीस परसेंट के दो तिहाई के बराबर है। पहली और दूसरी संख्या का अनुपात क्या है? तो मान लेते हैं पहली संख्या एस एक्स है, उसका चालीस परसेंट यानी कि चालीस परसेंट कितना होता है, दो बट्टा पाँच, ठीक है, ये एक्स को इस तरह से लिख देते हैं। और इसका पांचवा भाग यानी इसका भी एक बट्टा पाँच बराबर है दूसरी संख्या वाई का, दूसरी संख्या का तीस परसेंट यानी कि तीन बट्टा दस, और इसका भी कितना दो तिहाई, दो बट्टा तीन करेंगे। अब इसको कटाइए, देखिए यहाँ पर पाँच से कट जाएगा दो बार में, इधर दो दो काट दीजिए, तीन तीन भी काट दीजिए, y को इस तरफ ले आएंगे, दो बट्टा पाँच को इस तरफ भेजेंगे तो x बट्टा y बन जाएगा कितना, पाँच बट्टा दो, पाँच अनुपात दो इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, इसको हल करना आसान है, आप लोग अपने से कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, यदि साइन ए बराबर ए बट्टा बी है तो कॉस ए का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो फॉर्मूला लगा सकते हैं, नहीं तो आप बी इसको इसको एच करके निकाल सकते हैं। यहाँ से बी निकलेगा कितना, root under B square minus A square. Value रख दीजिए, कॉस क्या होता है, बी बट्टा एच, बी का वैल्यू निकला है कितना, root under B square minus A square, नीचे एच आ जाएगा कितना है, एच बी। तो ये कौन सा ऑप्शन में है, दो में, ठीक है। और फॉर्मूला क्या होता है कॉस ए का, कॉस ए का होता है root under one minus sine square A, ठीक है। तो इस पर आप साइन का वैल्यू यहाँ रख दीजिए, वर्ग करके घटा दीजिए, आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यदि एक मोटर कार अपनी यात्रा की पहली आधी दूरी 30 किलोमीटर प्रति की चाल से और शेष आधी दूरी 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करती है तो इसकी औसत चाल ज्ञात कीजिए, ठीक है। यहाँ देखिए दूरी बराबर है, पहली आधी और दूसरी आधी, तो दूरी बराबर है तो हम लोग एवरेज स्पीड का फॉर्मूला लगाएंगे टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई वाला, ठीक है। यहाँ से एवरेज स्पीड निकलेगा, तो टू एक्स है कितना, तीस गुना पचास बट्टा दोनों को जोड़ के अस्सी दे दीजिए, जीरो तो कट ही जाएगा, दो से कटाएंगे चार बार में, दो दूना चार, दो से पंद्रह बार में, पंद्रह गुना पाँच, पचहत्तर को दो से डिवाइड करेंगे तो साढ़े सैंतीस आएगा, ठीक है। साढ़े सैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं।
एक मूलधन साधारण ब्याज पर चार वर्ष चार महीने में दो गुना हो जाता है, यह कितने समय में तीन गुना हो जाएगा? देखिए एक से दो गुना हो गया, इसको टाइम कितना लगा? चार वर्ष चार महीना, यानी फोर इयर्स फोर मंथ। अब यहाँ देखिए ये जो टाइम लगा है इसमें आप देखेंगे यहाँ पर एक से दो हुआ, यानी कि एक यूनिट यहाँ पर ब्याज मिला है, और यह कह रहा है कि कितने समय में तीन गुना होगा, यानी कि यही धन एक यूनिट कितने समय में ये तीन गुना हो जाएगा। तो यहाँ देखिए एक से तीन हुआ तो दो यूनिट का ब्याज मिला है। अब यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि एक यूनिट ब्याज मिला है तो इतना समय इसको लगा है, दो यूनिट के लिए कितना समय लगेगा? एक का दो गुना दो है ये, तो समय का भी दो गुना करेंगे, यानी कि आठ साल आठ महीना। तो आठ साल तो है ही, आठ महीना को आप लिख सकते हैं दो बटा तीन साल। तो ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। एक विक्रेता ने बारह रुपया में आठ आम की दर से आम खरीदे और उन्हें दस रुपया में छः आम की दर से बेच दिए, तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए बारह रुपया में, यानी रुपया को ऊपर देंगे, आठ से डिवाइड करेंगे, ये क्रय मूल्य हो गया। विक्रय मूल्य क्या है? दस रुपया में छः की दर से बेचता है। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे पहले इसका, बारह छः के बहत्तर और इधर आठ ढाई अस्सी, यानी बहत्तर का सामान अस्सी में बिक रहा है, तो यहाँ पर आठ का प्रॉफिट है बहत्तर के ऊपर, कटाएंगे आठ एक आठ, आठ नौ बहत्तर, यानी एक बट्टा नौ को आप क्या लिख सकते हैं, एक सौ बट्टा नौ परसेंट। ठीक है, इसको अगर सौ परसेंट से आप गुना करेंगे तो बन जाएगा एक सौ बट्टा नौ। आगे बढ़ते हैं। दो संख्याओं का योग पच्चीस है, उनका गुणनफल पैंतीस है, तो उसका व्युत्क्रम का योग ज्ञात कीजिए। देखिए मान लेते हैं कि संख्या ए और बी है, तो दोनों का योग पच्चीस यानी ए प्लस बी बराबर पच्चीस लिखेंगे, और दोनों का गुणनफल पैंतीस यानी कि ए गुना बी बराबर पैंतीस। अब दोनों का व्युत्क्रम का योग पूछ रहा है, यानी कि एक बट्टा ए, ए का व्युत्क्रम एक बट्टा ए, बी का व्युत्क्रम एक बट्टा बी, रेसिप्रोकल दोनों को जोड़ेंगे तो ए बी एलसीएम आएगा, इधर बी प्लस ए आ जाएगा। ठीक है, तो ए प्लस बी हो गया ये, इसका वैल्यू यहाँ पर है पच्चीस और ए बी नीचे है, इसका वैल्यू यहाँ है पैंतीस, तो पच्चीस बट्टा पैंतीस कटाने के बाद पाँच बट्टा सात आएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। त्रिभुज एबीसी में कोण ये अनुपात दे रखा है, सबसे बड़े कोण का माप डिग्री में ज्ञात कीजिए। देखिए तीनों को जोड़िए, चार तीन सात दो नौ यूनिट हो रहा है, और तीनों कोणों का योग त्रिभुज का कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री, तो ये कितना गुना है, बीस गुना। अब बड़ा कोण पूछ रहा तो बड़ा कोण कितना यूनिट का है, चार यूनिट का, तो चार का भी बीस गुना करेंगे तो अस्सी डिग्री इसका आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं। छह अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या के बीच का अंतर ज्ञात कीजिए। तो छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या है छह बार नौ लिखेंगे इसमें, ठीक है, और सबसे छोटी संख्या हो जाएगा एक पर चार पाँच जीरो, यानी कि एक लाख। अंतर लेंगे तो यहाँ पर सिर्फ कम हो जाएगा, आठ हो जाएगा, बाकी सब नौ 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 रहेगा यहाँ पर। तो कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर तीन में। आगे बढ़ते हैं। एक आयताकार मैदान की तीस फीट की एक भुजा को छोड़कर उसको तीन तरफ से बाड़ से घेरा जाना है। यदि मैदान का क्षेत्रफल 690 स्क्वायर फीट है तो कितने फीट बाड़ की आवश्यकता होगी। ठीक है, परिमाप निकालना होगा, उसमें 30 माइनस करना होगा।
तो देखिए यहाँ पर क्षेत्रफल ये दे रखा है 690 और हम लोग जानते हैं कि क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुना चौड़ाई, यानी एल बी बराबर है 690। अब यहाँ जो एक भुजा ये दे रखा है 30, ये क्या है, लंबाई है कि चौड़ाई है, आपको देखना होगा डिवाइड करके 23 आ रहा है इधर, यानी कि ये जो 30 है ये लंबाई है, तो यहाँ से चौड़ाई निकलेगा कितना, 690 को आप 30 से डिवाइड करेंगे तो ये 23 बार में कट जाएगा, यानी चौड़ाई इसका आ गया 23। अब इस तरह का आयताकार मैदान है, इसका एक भुजा ये जो 30 है ये भी 30 होगा और ये 23 है तो ये भी 23 होगा। इसमें एक भुजा यानी कि ये 30 को मान लीजिए छोड़ देना है, तो बाकी तीन तरफ का जोड़ कितना हो रहा है, तेईस, तेईस छियालीस, छियालीस प्लस तीस छिहत्तर, तो छिहत्तर फीट की आवश्यकता होगी, ऑप्शन नंबर एक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए इसको सॉल्व करना है तो बाहर में गुना सात है, आप पहले सात से गुना करेंगे कोष्टक के अंदर तो ये सात कट जाएगा, ये सात भी कट जाएगा और यहाँ बीच वाला पद में गुना होगा तो ये एक जो है सात बन जाएगा। अब यहाँ कैलकुलेट कर लीजिए आप, यहाँ पर बनेगा दो तिया छः यानी माइनस का छः बट्टा पाँच, बीच में बनेगा सात बट्टा बारह और लास्ट वाला बनेगा चार तिया बारह बट्टे पाँच। अब तीनों का एलसीएम कितना आ जाएगा, साठ आएगा। इधर पाँच गुना बारह, बारह छः के बहत्तर, माइनस का बहत्तर हो गया, इधर माइनस का पैंतीस हो जाएगा और इधर माइनस का एक सौ चौवालीस। अब सबको जोड़िए, चार पाँच नौ दो ग्यारह बचा एक, चार एक पाँच तीन आठ सात पंद्रह बचा एक, एक एक दो, और माइनस लगेगा क्योंकि सब में माइनस लगा है और नीचे साठ, तो ऑप्शन नंबर सी में है दो सौ इक्यावन में माइनस बटा साठ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसको सरल करना है तो आपको देखना पड़ेगा, सबसे पहले इसका क्रिया होगा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, और ये देखिए एक कोष्टक यहाँ भी यहाँ से यहाँ तक लगा है, तो यहाँ से यहाँ तक करेंगे, कटा देते हैं इसको चार बार में। अब देखिए चार है, यहाँ भाग है तो गुना देंगे और इसको उल्टाएंगे, आठ ऊपर चलाएगा, गुना एक बट्टा सोलह है, माइनस का आठ है, तो ये सोलह से कट जाएगा, आठ चौके बत्तीस दो बार में, दो गुना आठ माइनस का छः, यानी ये कोष्टक जो है अंदर में इसका माइनस का छः आया है, उसमें ये बाहर वाला दो जब गुना करेंगे, ठीक है, यहाँ पर लिख देते हैं, इसका वैल्यू आ गया माइनस का छः, इन दोनों को जब इन दोनों को जब गुना करेंगे तो माइनस का बारह आएगा, बीच में जब बारह माइनस करेंगे, आगे भी माइनस लगा है तो प्लस हो जाएगा, बीस प्लस बारह कितना बत्तीस, अब आगे भी प्लस है तो बत्तीस प्लस पच्चीस कितना हो जाएगा संतावन, ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात छः है और उनका एच सी एफ छः और उनका एल सी एम ज्ञात कीजिए। देखिए अगर अनुपात में हम लोग देखें तो इसका जो एच सी एफ बनेगा वो कितना बनेगा, वो बन जाएगा एक, और एल सी एम जब निकालेंगे तो एल सी एम कितना बनेगा, दोनों का गुणनफल यानी कि छः पंचे तीस, और एच सी एफ यहाँ पर इन्होंने दे रखा है छः, तो एक यूनिट का वैल्यू छः है, एल सी एम पूछ रहा है यानी कि तीस यूनिट का निकालना है, एक का छः गुना तो तीस का छः गुना कितना आ जाएगा एक सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। अतुलित के पास एक सौ सेब है, उसने दस परसेंट सेब अर्नब को दे दिए, पंद्रह परसेंट सेब केशव को दे दिए और दो बट्टा पाँच सेब रिंकू को दे दिए। वितरण के बाद अतुलित के पास कितने सेब बचे? देखिए शेष यहाँ पर नहीं लगा है कि दस परसेंट देने के बाद शेष का पंद्रह परसेंट, फिर उसका दो पच, शेष का दो बट्टा पाँच, इस तरह से नहीं दिया, तो हम लोग टोटल का जोड़ लेंगे यहाँ पर। तो दस प्लस पंद्रह कितना होगा, पच्चीस, और ये दो बट्टा पाँच होता है चालीस परसेंट, तो पच्चीस प्लस चालीस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका पैंसठ, पैंसठ परसेंट, यानी पैंसठ परसेंट से उसने बांट दिया, तो बचा उसके पास कितना, पैंतीस परसेंट। तो पैंतीस बट्टा सौ लिखेंगे और एक सौ का निकालना है तो पैंतीस ही आएगा। ऑप्शन नंबर तीन इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। यदि एक दशमलव दो पाँच को सरलतम भिन्न के रूप में लिखा जाए तो उसके अंश और हर का अंतर कितना होगा, ठीक है। तो ये ये है क्या, एक दशमलव दो पाँच, ये है आपको पाँच बटा चार, ठीक है। इसको दशमलव हटा के नीचे सौ पड़ेगा, पच्चीस से कटाएंगे पाँच बार में, पच्चीस से चार बार में, इसलिए पाँच बटे चार है। तो दोनों का अंतर पूछ रहा तो अंश और हर का अंतर कितना है, एक, तो ऑप्शन नंबर एक में ये एक दे रखा है। आगे बढ़ते हैं। इसका माध्य छः है तो एक्स का मान निकालना है, तो माध्य निकालने के लिए सबको जोड़ना होगा, तो इन सब का एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम आ जाएगा बारह, तो दो छः के बारह, छः एक्स हो जाएगा, दूसरा पद में हो जाएगा बारह एक्स, तीसरा में हो जाएगा चार एक्स, चौथा में हो जाएगा तीन एक्स, पांचवा में हो जाएगा दो एक्स, ठीक है। सबका जोड़ आ गया। अब इसका जो माध्य है वो छः है। आप चाहे तो ये जो जोड़ आया है इसमें आप पाँच से डिवाइड करिए, क्योंकि पाँच नंबर है यहाँ पर, माध्य निकालने के लिए पाँच से डिवाइड करेंगे, तो अगर इधर डिवाइड करेंगे तो नीचे आ जाएगा, इसलिए हम लोग यहाँ पर गुना ही कर देते हैं पाँच से, तो इधर भी योग इधर भी योग आ गया। अब यहाँ पर जोड़िए छः बारह अठारह, अठारह चार बाईस, तीन पच्चीस, पच्चीस दो सत्ताईस, सत्ताईस एक्स बराबर हो जाएगा छः गुना पाँच और बारह भी इधर से जाएगा तो गुना में आ जाएगा, ठीक है। तो आप कटा दीजिए यहाँ पर तीन से चार बार में, तीन से नौ बार में, तीन से दो बार में, तीन से तीन बार में, अब नहीं कटेगा, पाँचों के बीस दूना चालीस, ये तीन इधर जाएगा तो एक्स का वैल्यू चालीस बटा तीन आएगा, ऑप्शन नंबर तीन। आगे बढ़ते हैं। चौदह सौ रुपया की राशि पर बीस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से अठारह माह का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए अठारह माह में कितना होता है, डेढ़ साल, यानी एक साल और छः माह का अवधि होगा। तो यहाँ बीस परसेंट वार्षिक है तो पहला जो एक वर्ष का अवधि होगा उसमें बीस परसेंट का ब्याज लगेगा और अगले जो छः माह का अवधि होगा उसमें आधा ब्याज ही इसको देना पड़ेगा, यानी कि बीस का आधा दस परसेंट। और चक्रवृद्धि निकालना है तो सक्सेसिव परसेंटेज यहाँ पर होगा, तो उसके निकालने के लिए क्या करेंगे, बीस प्लस दस प्लस का बीस गुना दस बट्टा सौ, ठीक है, इतना परसेंट इसका ब्याज होगा टोटल। ये तो कट ही जाएगा, बीस दस तीस दो बत्तीस परसेंट, यानी चौदह सौ का चौदह सौ का कितना निकालना होगा, बत्तीस परसेंट, ठीक है। तो आप यहाँ से जीरो जीरो काट दीजिए, चौदह दूना अट्ठाईस, इकाई अंक आठ आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर एक में ये दे रखा है इकाई अंक आठ, ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तीस दिन वाले एक महीने के लिए एक दुकानदार द्वारा अर्जित माध्य दैनिक लाभ चार सौ पचास रुपया था। यदि पहले बीस दिनों के लिए माध्य लाभ तीन सौ रुपया था तो अंतिम दस दिनों के लिए माध्य लाभ ज्ञात कीजिए, ठीक है।
देखिए यहाँ पर 30 दिन का टोटल समय है, जिसमें कि ये पहले 20 दिन का औसत दे रखा है 300, अंतिम 10 दिन का पूछ रहा है। तो हम लोग यहाँ जो दिन ये दे रखा है इसका रेशियो ले लीजिए, तो जीरो सबसे इसको हटा दीजिए, ठीक है। तो पहला 20 दिन का 2 यूनिट हो जाएगा और अंतिम 10 दिन का 1 यूनिट हो जाएगा। और अगर हम लोग देखें तो पहले 20 दिनों के लिए जो एवरेज था इसका कितना था, 300 रुपया, तो यहाँ पर 300 देंगे। और अंतिम 30 दिनों का ये, ये अंतिम 10 दिनों का ये पूछ रहा है, तो इसको यहाँ पर छोड़ देते हैं। और ओवरऑल जो 30 दिन का ये दे रखा है कितना दे रखा है, 450। अब यहाँ आपको देखना है कि ये तो पूरा महीना का है औसत, अब यहाँ जो 20 दिन का दे रखा था 300, अब इससे कंपेयर करिए 450 से 300 कितना का कम है, ये कितना कमी है इसमें, माइनस एक सौ पचास, यानी 150 का कमी है। और इसका क्वांटिटी देखना है आपको, दो क्वांटिटी है, तो टोटल जो कमी हो गया यहाँ पर पंद्रह दूना तीस, यानी कि 300 का कमी है, ठीक है। और ये जो दूसरा पार्ट का एवरेज पूछ रहा है इसमें तो ये ओवरऑल के बराबर आएगा ही साढ़े चार सौ। ये आने के बाद इधर से आपको बैलेंस करना, जैसे यहाँ पर कमी था 300 का तो इसमें जोड़ दीजिए आप 300, ठीक है। और 300 जोड़ने के बाद आप क्वांटिटी से इसको डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो क्वांटिटी एक है, डिवाइड करेंगे या ना करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर डिवाइड करने के बाद 300 ही आएगा, तो दोनों को जोड़िए, चार तीन सात सौ पचास इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर 3, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें कह रहा है if the author's royalties amount to 24,000 then what will be the cost of paper. Royalty amount कहाँ है, देखिए ये क्या कह रहा है कि एक बुक पब्लिश करने का ये टोटल खर्च है, जिसमें कि यहाँ पर रॉयल्टी का अमाउंट दिया है कितना है 24%, जिसका वैल्यू है 24,000। सीधा सीधा है 1% का 1,000। इसका पूछ रहा है कॉस्ट ऑफ पेपर, कहाँ पर है कॉस्ट ऑफ पेपर, यहाँ है 18%, तो 18 का कितना हो जाएगा 18,000। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, इसमें कह रहा है यदि मुद्रण शुल्क की राशि 30,000 है तो पुस्तक को प्रकाशित करने में आने वाला कुल व्यय कितना होगा। तो मुद्रण शुल्क कहाँ है, प्रिंटिंग कॉस्ट यहाँ है 30%, 30% का वैल्यू 30,000 है, सीधा सीधा 1,000 है। तो टोटल पूछ रहा है, टोटल कितना होगा 100%, तो 100 का 1,000 कितना हो जाएगा 1 लाख, ऑप्शन नंबर 3। आगे बढ़ते हैं, if the total expenditure in bringing out the book is two lakh fifty thousand then what will be the amount of printing charges plus author's royalties. देखिए कह रहा है कि बुक प्रिंट करने का कुल लागत 250 यानी कि 2,50,000 है, ठीक है, 2,50,000। तो यहाँ पर कह रहा है amount of printing charge, printing charge कहाँ है, प्रिंटिंग कॉस्ट यहाँ 30% और रॉयल्टी यहाँ पर है 24%, दोनों का योग कितना होगा, तो 24 प्लस 30 कितना हो जाएगा 54%। तो इसका 54% आप निकाल दीजिए, जीरो जीरो कट ही जाएगा और यहाँ दो जीरो आएगा, गुना कर दीजिए, कितना हो जाएगा ये पचास दस पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस दस एक सौ पैंतीस, यानी कि 1,35,000। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, What will be the angle of the sector for miscellaneous expenses. Miscellaneous कितना है, चार परसेंट, तो इसका कितना हो जाएगा कौन, टोटल हो जाएगा 360 डिग्री, उसका निकालना है चार परसेंट यानी कि चार बट्टा सौ। आप इसका जब निकालेंगे तो छत्तीस चौके एक सौ चौवालीस यानी चौदह दशमलव चार डिग्री इसका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर तीन में ये दे रखा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये लास्ट सवाल था। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।